नमस्ते, आज हम आपको बाजू का बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनाना बताएँगे और ये हमने एक अपनी बाजू पहले ही बना ली और दूसरी बाजू हम आपको बना के दिखाएँगे किस तरीके से हमने ये बाजू बनाई है। दो रेड कलर का हमारा इसमें कढ़ाई है और गोल्डन कलर की कढ़ाई है, इसलिए इन दोनों कलर का कॉम्बिनेशन से हमने ये बहुत प्यारा डिज़ाइन बाजू का बनाया है। और ये देखो, ये हमारी जो नीचे बॉर्डर पे लेस लगेगी वो है सूट में ही आई थी ये। और नई नई वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएँ कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कर दें। और ये देखो, ये हमने एक पाइपिंग के लिए कपड़ा ले लेना है। ये बस सिर्फ मैंने पौना इंच कपड़ा लिया है, ये ज़्यादा चौड़ा नहीं लेना। और ये बाजू का उल्टी साइड है। और ये देखो आप, मैंने किस तरीके से कपड़े को रखा है, बाजू के कपड़े को। और ये फिर उसके ऊपर ये कपड़ा रखते हुए ये इस साइड हमारी सिलाई इतनी लग रही है, एक एक पैर की, मतलब एक एक पैर की, मतलब बाजू के में पाइपिंग जो लगेगी, पाइपिंग की बस इतनी सिलाई लग रही है ये हमारी। बिल्कुल हम कपड़े की जड़ में सिलाई नहीं लगा रहे इस चीज़ का मतलब ये कपड़ा हमारा बाजू का उल्टी साइड है, ठीक है। और एक सिलाई हम इसके ऊपर और लगाएंगे जिससे हमारी पाइपिंग अच्छे से दब जाए। ये सिलाई एक और लगेगी हमारी इसके ऊपर। बिल्कुल सिंपल डिजाइन है ये, आप आराम से बना सकते हो इसको। ये लगने के बाद हम आपको बता, इस तरीके से आप बाजू की लंबाई भी बढ़ा सकते हो पाइपिंग लगा के। और ये मैं बार बार बता रही हूँ, हमने उल्टी साइड कपड़ा रख के लगाया है। और ये जो भी कपड़ा लगाएंगे उल्टी साइड रख के ये सीधी साइड टर्न करेंगे हम इस कपड़े को। ये देखो, ये दो इंच का कपड़ा हमने ले लिया, पौने दो इंच है, आप जितना मर्जी इसमें दो इंच ढाई इंच ले सकते हो। और ये देखो, ये हमने वो पाइपिंग लगाई थी और उसके ऊपर एक सिलाई लगाई थी। ये ऐसे की ऐसे सेम जैसे हमने लगाई थी वैसे ही रखेंगे इसको, उल्टी साइड बाजू की उल्टी साइड रखेंगे। और ये पौने दो इंच का कपड़ा इसके ऊपर रखेंगे हम ऐसे। इसके ऊपर रखने के बाद इसको हम कपड़े को सीधी साइड ले जाएंगे, बाजू की मतलब सीधी साइड। ये देखो, और ये जो हमने सिलाई लगाई थी, मैं आपको निशान लगा के बताऊंगी। यहाँ पे है हमारी सिलाई जिससे हमने वो पाइपिंग का कपड़ा दबाया था, मतलब तो यहाँ पे है। मेरे को ध्यान नहीं रहा दूसरा कलर लगाने के लिए, धागे का दूसरा कलर लगाती तो आपको दिख जाता। यहाँ पे हमारी वो सिलाई है, बिल्कुल उस सिलाई के ऊपर ही हमने सिलाई लगानी, जब ये हमारी पाइपिंग अच्छे से निकल के तैयार होएगी। ये जो रेड कपड़ा दिख रहा है ये हमारी पाइपिंग नहीं है, ये हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और अभी मैं इसको कपड़े को इस तरीके से, ये देखो, ये है हमारा बाजू का सीधी साइड और इस तरीके से ये ऊपर आएगी। ये हमारी अंडरग्राउंड पाइपिंग हो जाएगी फिर। और ये कपड़ा देखो, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती मैंने इसलिए, वैसे ये कपड़ा सवा इंच कपड़ा है, ठीक है, रेड कलर का सवा इंच कपड़ा है। और इसको हमने फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद जिस साइड से हमारा ओपन है, और ये लेस लगाई है हमने, एक बिल्कुल पतली सी लेस थी हमारे पास, ये जिस साइड से हमारा ओपन है उस साइड को हमने पाइपिंग रख के सिलाई लगा देनी है। पहले सिलाई उसको अच्छे से जचा लेना है हमने। और ये देखो, एक सिलाई हम इस कपड़े में, ये सिंगल कपड़ा है, ये ना सोचना ये डबल कपड़ा है, ये सिंगल कपड़ा है। इस सिलाई को हम इस तरीके से लगाएंगे। आप एक ही सिलाई में पूरा कवर कर सकते हो, लेकिन मैंने इसमें पहले ही सिलाई ये लगा के फोल्ड कर लिया कपड़ा, जो हमारे पास एक्स्ट्रा कपड़ा था, और जितनी चौड़ी पट्टी हमने रखनी थी उतनी रख ली। और अब हम इसको, ये देखो, ये मैंने पहले सिलाई लगा ली। आप साथ ही साथ भी आप ये एक सिलाई में ही पूरा कवर कर सकते हो। मैंने खूब अच्छे से आपको समझाने की कोशिश की है। और ये देखो, ये इस तरीके से थोड़ी थोड़ी ये लेस दिखनी चाहिए हमारी। और ये मैं बात बता दूं आपको, ये लेस है ना, पौने इंच कपड़े को फोल्ड करके जो खुला साइड हमारा कपड़ा है उस साइड रख के ये हमने सिलाई लगा दी। और ये देखो, ये अच्छे से ये हमारी जो लेस है, समोसा लेस है, ये सिंगल में समोसा लेस वो ज़्यादा मोटी आती है वो नहीं है, बिल्कुल बारीक वाली समोसा लेस है ये। और ये हमारा ग्रीन कलर का सूट है और इसके ऊपर ये दोनों कलर की कढ़ाई है, गोल्डन और ये रेड कलर की। सूट हमारा पूरा ऑल ओवर है, मतलब एक कलर का ही है। और ये देखो, इस तरीके से ये हमने डिज़ाइन बनाया और हमारा ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनके तैयार हुआ है।
और ये देखना आप, बिल्कुल इजी है ये डिज़ाइन बनाना, कोई मुश्किल नहीं है। और चाहो तो आप एक सिलाई इस जो पाइपिंग है दिख रही है हमारी, उसके ऊपर लगा के अच्छे से इसको आप दबा सकते हो। और ये हमारी बाजू बन के बिल्कुल तैयार है। और इस कपड़े की चौड़ाई आप अपने हिसाब से रख सकते हो। मेरी ये एक इंच बन के तैयार हुई है। और मेरी वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।